नमस्कार दोस्तों, education study circle में आपका स्वागत है। तो आज हम बताएंगे रिजर्वेशन सवर्णों को 10 प्रतिशत आरक्षण का प्रस्ताव, जानिए किसको होगा फ़ायदा। तो 10 जरूरी बातें, जैसा कि हम बता दें कि अभी ही जल्द ही मोदी सरकार ने 10 परसेंट आरक्षण की बात की है जो सवर्णों को लिए दिया जाएगा। तो कैसे उनको प्राप्त होगा, किस किस चीज़ में प्राप्त होगा और ये क्या चीज़ ज़रूरी है, तो इसकी हम पूरी जानकारी देंगे। तो इससे पहले जिन्होंने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो रिजर्वेशन सवर्णों को 10 प्रतिशत आरक्षण का प्रस्ताव, जानिए किसको होगा फ़ायदा, दस जरूरी बातें। तो जैसा कि हम बता दें, रिजर्वेशन को Upper caste सवर्णों को दस फीसदी आरक्षण का प्रस्ताव कांग्रेस के बाद मायावती ने भी किया समर्थन। जैसा कि हम बता दें, इसमें सारे लगभग जितने भी नेता हैं राज्य के सभी लोगों ने समर्थन दे दिया है, लेकिन अभी जो मेन समर्थन या जो मेन चीज़ है वो सुप्रीम कोर्ट तय करेगी। लेकिन इससे पहले हम आपको बता दें कि क्या है, वैसे तो पास होने की संभावना हंड्रेड परसेंट है और आज नहीं तो कल पास होना ही होना है। तो देखिए इसमें क्या क्या ज़रूरी है बात है कि किसको इसका फ़ायदा मिलेगा, मतलब सवर्णों की जाति को किसको, किस वर्ग को फ़ायदा मिलेगा, तो हम आपको पूरी जानकारी देंगे। देखिए क्या लिखा है इसमें न्यूज़ के माध्यम में। तो नई दिल्ली, Upper caste reservation सवर्णों को आर्थिक आधार पर दस फीसदी आरक्षण, reservation of the economically background upper caste, मतलब जिनकी इकोनॉमिक इकोनॉमी प्रॉब्लम रहेगी, जिनकी इकोनॉमी कम रहेगी, मतलब दिया जाएगा। सवर्णों को Upper caste को आरक्षण रिजर्वेशन देने के प्रस्ताव को कैबिनेट कैबिनेट नरेंद्र मोदी गवर्न गवर्नमेंट ने मंजूरी दी है। मोदी सरकार के लिए राहत की बात यह है कि बहुजन समाज पार्टी की चीफ मायावती ने इस आरक्षण को समर्थन किया। हालांकि अभी यह सिर्फ कैबिनेट प्रस्ताव है और इसको अमली जामा पहनाने के लिए संविधान शोधन की आवश्यकता होगी। जैसा कि आप जाने, बिना संविधान शोधन के लिए इसको तो प्रस्तावित नहीं किया जाता। हम आपको बता दें कि इस प्रस्ताव से दस जुड़ी अहम बातें, knowledge know ten important thing about reservation of upper caste proposal बता रहे हैं। जैसा कि आप जाने कि इसमें क्या ज़रूरी है कि किसको किसको मिलेगा दस परसेंट आरक्षण, मतलब क्या किस सिस्टम है, तो इसकी जानकारी हम दे रहे हैं। देखिए इसमें क्या क्या दिया है, तो पूरी जानकारी आपको देंगे। मायावती ने इसको तो पास कर दिया उन्होंने। तो देखिए प्रस्तावित के मुताबिक आरक्षण का लाभ सवर्ण को सवर्ण वर्ग के सिर्फ उन लोगों को मिल पाएगा जिनकी सालाना आय आठ लाख रुपए से कम होगी। तो ये तो बहुत बड़ी खुशखबरी है। दूसरी शब्दों में कहें तो आठ लाख से ज़्यादा सालाना आय वालों लोगों को इस प्रस्तावित बिल का लाभ नहीं मिल पाएगा।
पहला प्रस्ताव के मुताबिक है। दूसरा क्या है, देखिए इसमें जिन सवर्णों के पास पाँच एकड़ से ज़्यादा कृषि भूमि होंगी आरक्षण का लाभ नहीं ले सकेंगे, यानी आरक्षण का लाभ सवर्ण वर्ग के उसी तबके को मिलेगा जिसके पाँच पाँच एकड़ या इससे कम कृषि भूमि होगी। तीसरा क्या है, आरक्षण का लाभ वही सवर्ण तबका पा सकेगा जिस जिसके पास सौ वर्ग फीट से कम आवासीय भूमि होगी, यानी अगर उस इससे ज़्यादा आवासीय भूमि रहे तो रेसिडेंटियल प्लाट हुआ हो तो आरक्षण की पात्रता नहीं होगा। चौथा क्या है, मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक नॉन नोटिफाइड म्यूनिसिपलाइड एरिया मतलब नॉन नोटिफाइड मैनिपुलेटेड एरिया यानी गैर अधिसूचित नगर पालिका क्षेत्र में 200 गज से कम का आवासीय भूखंड है तो आरक्षण का लाभ मिल सकेगा। तो इन लोगों को क्या होगा, मिल जाएगा। कल यानी 8 जनवरी 2019 को यह प्रस्ताव लोकसभा में पेश किया जा सकता है। इसके लिए संविधान संशोधन करना आवश्यक है, क्योंकि ये एक तय सीमा के बाद आरक्षण दिया जा रहा है। संविधान के अनुच्छेद 15 और 16 इसी से जुड़े हुए हैं। अनुच्छेद जो है आपका 15 16 यानी Sarvan आरक्षण रिजर्वेशन ऑफ Upper caste के लिए इन धाराओं में शोधन करना जरूरी होगा। 2007 में सांख्यिकी मंत्रालय ने एक सर्वे में कहा था कि हिंदू आबादी पिछड़ा वर्ग की संख्या इकतालीस प्रतिशत, सवर्णों की संख्या इकतीस प्रतिशत और 2014 के अनुमान के मुताबिक 125 लोकसभा सीटें हैं ऐसी हैं जहां पे हर जाति के समीकरण में सवर्ण उम्मीदवार भारी पड़ते हैं और जिताते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक फैसले को साफ किया है कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग के इनके अलावा किसी भी अन्य विशेष श्रेणी में दिए जाने वाले आरक्षण का कुल आंकड़ा पचास प्रतिशत से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। जैसा कि हम बता दें कि जो सरकारी आरक्षण सिस्टम है, रिजर्वेशन सिस्टम है, उन्होंने तय किया है कि टोटल मिला के 50 परसेंट होना चाहिए, 50 परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। संविधान के अनुच्छेद सोलह चार में देश के पिछड़े नागरिकों को आरक्षण देखने का जिक्र है। केंद्र सरकार के क्रमिक मंत्रालय ने जुलाई 2016 में बताया था कि देश अभी जातिगत आधार उनचास दशमलव पाँच प्रतिशत आरक्षण दिया जा रहा है जातिगत आधार पर। तो पिछले साल के आखिरी में मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ के चुनाव के पहले सवर्ण आंदोलन शुरू हुआ था। इसका सबसे ज़्यादा असर मध्य प्रदेश में देखा गया था। तीनों राज्य में कांग्रेस की जीत मिली थी। अनुसूचित जाति जनजाति संशोधन अधिनियम के खिलाफ सवर्ण संगठन ने सितंबर में भारत बंद भी रखा था। सरकार के इस कदम के मायने में सियासी भी दिखाई देती है। तो जो भी है ये जान लीजिए कि सवर्णों को अनुच्छेद पंद्रह सोलह के अनुसार दस प्रतिशत का आरक्षण मिलेगा मिलेगा। आज के न्यूज़पेपर में भी दे रहा है कि लगभग चालीस हज़ार सीटें विद्यालयों में भी बढ़ाई जाएगी, मतलब इनको व्यवस्था दी जाएगी। मतलब सभी क्षेत्रों में न्यूज़पेपर के माध्यम बता दिया गया और ये बिल पास हो चुका है। अब देखिए होता क्या है, अब इसका फ़ायदा तो जिसको मिलेगा एक तो एक तरीके की बात खुशखबरी है और बहुत बड़ी खुशखबरी है सवर्णों के लिए। अब उनको कम से कम सभी कंपटीशन में एक फ़ाइट के रूप में, एक नौकरी के रूप में, या तो सारी चीज़ों में बहुत ही फ़ायदा होगा। और इससे संबंधित जो भी अगर हमको जानकारी प्राप्त होगी उसको हम आपको पहुंचाते रहेंगे। जिन्होंने अगर हमारा अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार दोस्तों।